अपराजिता के पौधे में यदि एक बार फ्लारिंग होने के बाद दुबारा फ्लारिंग नहीं हो रही है या फिर आपके अपराजिता में ग्रोथ नहीं हो रही या फिर अपराजिता घना नहीं है तो आज के वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि किस फर्टिलाइजर के इस्तिमाल से आप अपने अपराजिता के पौधे में अच्छी फ्लारिंग भी ले सकते हैं प्लांट की ग्रोथ भी होगी और प्लांट बहुत जादा बुशी हो जाएगा अपराजिता एक ऐसा पौधा है जो हर घर में करीब करीब आपको मिल जाएगा इसके फूल भगवान यानि कि थोड़ा ड्राई हो जाए तो आप इसके बीजों को कलेक्ट करके रख सकते हैं किसी भी पौधे में जब बीज बनने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है तो पौधा अपनी फ्लारिंग को बंद कर देता है और थोड़ा सा बेजान सा नजर आता है तो यदि आपको अपराजिता के बीज नहीं कलेक्ट करने हैं तो आप इसे कट करके निकाल सकते हैं और यदि आपको बीज बनाने के प्रोसेस को लंबा करना है तो आप इसे उचित खाद पानी देते रही है महीने भर में ये बीज बनकर तयार हो जाएंगे यानि कि ये ड्राई हो जाएग जो बेल की तरह बढ़ना पसंद करता है अपराजिता में मैंने अभी तक कोई भी ऐसी हाइब्रिड या डॉफ विराइटी नहीं देखी है अपराजिता हमेशा ऐसी जगह पे लगाएं जहां ये लताएं इसकी उपर की तरह फैल सके अपराजिता को जमीन में भी बहुत अच्छे से लगाया जा सकता और यदि आप गमले में लगा रहे हैं तो आप ट्रेलिस जरूर बांधें यदि आप अपराजिता को सहारा नहीं देंगे तो निश्चित तोर पर इसकी जो ग्रोइंग प्रोसेस है वह कम रहती है यानि धीमी रहती है जैसे देखिए मैंने इसे जिस बड़े कंटेनर में लगाया है 10 इंच के उपर कंटेनर में लगाईए और दोनों तरब से आप किसी स्टिक के सहारे बांध दीजे ताकि इसे सहारा मिल सके थोड़ा उपर बढ़ने के लिए अपराजिता को पूरे दिन के सनलाइट में रख सकते हैं धूप की वज़े से इसके पत्ते जलते नहीं है और अपराजिता में ज्यादा फ्लारिंग के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसे उचित स्वाइल मिक्स और लोकेशन का चुनाव करें यदि आप छाये वाली जगह पे रख देते हैं तो पत्तियां तो लश्ग्रीन रहेंगी पौधा स्वस्त भी रहेगा लेकिन फ्लारिंग नहीं होगी देखिए यह है डिये पी आपके पौधे के विकास में बहुत हद तक सहायक होता है और डिये पी बहुत असानी से आपक कंटेनर अपराजिता के लिए रखा है तो आपको कम से कम 10 दाने डिये पी के महीने में एक बार डालने हैं लेकिन इसके लिए पौधे का पुराना होना जरूरी है यदि पौधा एकदम नया है तो सिर्फ 5 दाने आप डालेंगे देखिए यह डिये पी एक चमच मैंने एक लिटर पानी में भीगो करके रात भर रख दिया था डिये पी पानी में आसानी से नहीं घुलते हैं लेकिन गर्मियों में कोशिश करना चाहिए कि जहां तक हो सके लिक्विड फर्टिलाइजर का ही हम सहारा लें डिये पी लोग प्रिये खाद है जो बहुत असानी से नरसर दाने हैं दूसरी चीज़ यह है कि अपराजिता को आप थोड़ा सा ट्रीम करके यदि शेप में दे देंगे तो अपराजिता से आप अच्छी और बड़ी फ्लारिंग ले पाएंगे यदि आप पौधे में सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहते हैं थोड़ी थोड़ी ट्रीम में ऐसे ही रख दीजे जैसे बीज बोते हैं उस तरीके से और उपर से वाटरिंग कर दीजे ये दो से तीन दिनों में पानी जो स्वाइल में डीकम्पोज हो जाएगा देखे कुछ इस तरीके से आपको लगता है कि पत्तियां एकदम सूख रही हैं तो सौफ्ट प्रूनि में उपर से दो या तीन ही इंच हम कट करते हैं ज्यादा कट नहीं करते हैं गर्मियों में बहुत बड़े कट लगाने से डीप प्रूनिंग से थोड़ा बचना चाहिए क्योंकि कई बार डाइबैक की प्रॉब्लम हो जाती है आपके पौधे पर उसके बाद वाटरिंग आ इसके गुलाई में दे दीजे अब यदि आपका पौधा स्वस्त है ग्रो भी बढ़िया कर रहा है सिर्फ फ्लारिंग नहीं हो रही है या मेरे पौधे की तरह एक बार फ्लारिंग होने के बाद दुबारा फ्लारिंग होने में देरी हो रही है तो आप क्या करेंगे हर एक 15 दिनों पर सिर्फ दो केले के छिलके को कट कर लीजे दो दिन धूप में सुखा लीजे धूप में सुखाने से उसमें जो केले के पार्टिकल्स जो लगे चिपके रह गये होंगे जिसकी वज़ा से कुछ चिप चिपाहट आएगी और वहां से फंगस क्रियेट होगा उस ची फूरी फूर्टिलाइजर होता है नीम खली मिलाने के बाद उपर से वाटरिंग कर दीजे और छोड़ दीजे देखिए आपके पौधे में ग्रोथ कितनी अच्छी होने लगेगी और कलियां भी बहुत सारी बनने लगेंगी आप राजिता के फूल खिलने के बाद फूलों को हम नहीं हटाते हैं तो वहां से फूल ड्राई हो करके एक सीट पॉट बनाना शुरू कर देते हैं और पौधा धीरे धीरे फ्लारिंग के प्रोसेस को कम करके बीजो का उत्पादन करने लगता है देखिए ये दो केले के छिलके हैं मैंने ड्राई कर लिया है और कुछ इस तरीके से आप अपने अपराजिता में बहुत अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं फ्लारिंग भी बहुत अच्छी कर सकते हैं अभी मै के महीने में ये काम कर लीजे आप 10-15 दिनों में देखेंगे रिजल्ट आपके सामने होगा मुझे उमीद है आज की जनकारी आपको अच्छ आपको नर्सरी पे मिल जाएगा 40-50 रुपे में इसकी पौध मिल सकती है और यदि आप बीजों से तयार करना चाहते हैं तो आपको जून एंड तक वेट करना होगा थोड़ा मौसम में जो इतनी जो गर्माहट है ये थोड़ा स्लोडाउन हो जाए और बारिश आने लगे तो कोई भी बीज को ग्रो कराना जल्दी बीजों से पौधे को तयार कराना इजी हो जाता है तो सीट पॉट से ना लगा करके आप अभी पौध करीद सकते हैं तो वेल रेन स्वाइल मिक्स रखना आप यानि की गार्दन स्वाइल यादी 50% है तो 20% आप उसमें सैंड और 20 70-30% कोई भी प्रकार का with गो बर कि खार कि या किसी भी प्रकार के गोंपोस्ट को मिलाना हो कमपोस्ट में नाइट्रोजन की मात्रा होती है जो यह आपके पौदे के ग्रों में सहायक होती है कि श्रीम की लिवम्न like आई यह यह आट है झाल झाल